हेलो फ्रेंज वेलकम बैक तो चलिए फ्रेंज आज के कोशन को हम आगे पढ़ते हैं तो आज का जो सेशन रहेगा बहुत ही इंपोर्टेंट सेशन है SSC में भी इसी तरह के important जो question है वो पुशे जाते हैं तो चलिए आज के session को start करते हैं तो first question है friends The Constitution of India borrowed the procedure of constitutional amendment from the Constitution of अब बात करो जो source of Indian constitution है ध्यान रखिए आप वो कौन-कौन सी countries है सबसे पहले आ जाती है UK ठीक है सबसे पहले आ जाती है UK तो UK से क्या बारो किया हुए है आप main main चीज़ें इसकी याद रखें क्या-क्या UK से बारो किया हुए है सबसे पहले आ जाती है RIDs जो RIDs आती है 5 RIDs है वो भी UK से क्या की हुई है वारो की हुई है ठीक है उसके बाद आ जाता है RIDs के बाद जो parliamentary government है पीजी लिखती है इसको parliamentary government ठीक है उसके बाद नेक्स्ट आ जाता है जो single citizenship FC आ गया single citizenship ठीक है उसके बाद जो CAG office है जानी की controller and auditor general का जो office है वो वी जो system था वो सब जुके से बारो किया गया है ठीक है तो आप इन्हें जाद रखें तो उसके बाद चलिए next की बात करूँ में next आ जाता है अपका USA ठीक है next आ जाता है USA से USA से क्या क्या वारो किया गया है सबसे पहले जो written constitution है जो written constitution है वो भी कहां से वारो किया गया है USA से वारो किया गया है ठीक है उसके बाद आ जाता है जो सुप्रीम कोट है । कि अब से किया गया आपका सारी USA से किया गया ठीक है तो इने भी आप याद रख सकते हो तो next बात करूं आपका क्या हो जाता है USSR जाने की रचिया यहां से क्या किया गया है fundamental duties की गई है fundamental duties की गई है fundamental duties भी यहां से की गई है तो next आ जाते हैं Australia, Australia से क्या किया गया है, concurrent list ठीक है औस्ट्रेलिया से क्या किया गया है, concurrent list को adopt किया गया है next आ जाते है जपान, तो जपान क्या जाते है, procedure established, जो procedure होता है, procedure established by law ठीक है तो next आजाता है आपका जो South Africa है तो South Africa से जो Procedure of Amendment है जानी कि Constitutional जो Amendment है वो भी South Africa से Adopt किया गिया है उसके बार जो आता है Republic and Idea of Liberty, Equality जानी कि Preamble की बात करूँ वो भी परान से Adopt किया गिया है तो आपका जो First Question है The Constitution of India बारो दी Procedure of Constitutional Amendment from the Constitution of तो इस Question का जो आपका सही और Correct answer हो जाएगा वो हो जाएगा Friends आपका Option Number A जानी कि South Africa से जो Constitutional Amendment है वो South Africa से वारो किया गिया है तो Next Question आ गया Which of the following term was inserted into the Preamble by the 42nd Amendment of 1976 जानी कि जो 42nd Amendment 1976 की हुई थी उदर जो Preamble में कौन सा वर्ड जो इंसर्ट किया गिया था तो जो Preamble था वो आपका कहां से Adopt किया गिया था कौन से दे से इसको Adopt किया गिया था तो जे आपने बताना है जो Preamble था कहां से Adopt किया गिया था हमने इसके पहले भी बात की जो Preamble था आपका वो जो फ्रांस से Adopt किया गिया है तो जो Amendment कौन सी 42nd 1976 में हुई थी तो कौन सा जो वर्ड था इसमें इंसर्ट किया गिया था वो है फ्रेंज आपका Option Number D जानी कि Fraternity इसकोशन का सही आंसर हो जाएगा तो चलिए Next Question की बात करें जो Next Question आ जाता है जो किस ने बोला हुए जो Preamble है वो क्या है Identity Card है हमारे Constitution का तो इसकोशन का सही आंसर हो जाएगा Option Number B जानी कि N के पकी वाला ने जो बोला हुए प्रेंबल इस दा Identity Card of Our Constitution तो आप इसे जाद रख सकते हो तो नेक्स कोशन आ गया बारो दी आइडिया आफ कांसिटूशन का जो आइडिया वो कहां से बारो किया गया है तो इंडियन कांसिटूशन बारो दी आइडिया प्रेंबल फ्राम दी कांसिटूशन आप जिए हमने पहले भी दर बात की तो आप इसे याद रख सकते हो तो क्या हो जाता है यूएस से इसका हो जाएगा तो चलिए नेक्स कोशन की तरफ इन में से आपने बताना है उरीजनली जो फंडामेंट राइट था बट एक लिगल राइट नहीं था तो इस कोशन का आप से ही आनसर बताओगे जो आपका ऑप्शन नमबर ए राइट वो प्राइट था लेकिन वो क्या है लिगल राइट नहीं है तो नेक्स कोशन आ जाता है दा फंडामेंटल राइट वास एन श्राइंड इन विच पार्ट आफ दा इंडियन कान्सिटूशन जो फंडामेंटल राइट है वो इंडियन कांसिटूशन के कौन से जो पार्ट में आते हैं तो question number जो आपका next है इस question का आपका सही answer हो जाएगा option number क्या sorry we part number 3 इस question का जो सही option हो जाएगा कौन जो आपके fundamental rights है fundamental rights है वो आपके कौन से में आ जाते हैं आपका जो part number 3 है जो fundamental right है जो article 12 से 35 तक आते हैं fundamental right article 12 से 35 तक आते हैं six fundamental rights हो जाते हैं कौन-कौन से right to equality, right to freedom, right against exploitation, right to freedom of religion, cultural and educational right, right to constitutional remedies तो इसे आप देख सकते हो तो चलिए next question की तरफ how many articles and schedules were present in the original constitution of India जो जिस समय जो constitution बना था, उस समय कितने जो articles थे, वो कितने थे, 395 articles थे, और इसमें क्या थे, 8 जो schedules थे, वो थे, ठीक है, अब कितने हो गया है, schedules, 12 schedule हो गया है तो चलिए next question की बात करूँ, जो next question है, important question है, तो हमने पहले भी इस question को discuss कर चुके हैं, जब हमने पूरे आपसे जो source of Indian constitution डिसकस करे थे तो next question आ गया, the concept of single citizenship, जो single citizenship था, single citizenship का जो concept था, वो कहां से adopt किया गया था, कोन से country के constitution से adopt किया गया था, ब्रिटेन, अमेरिका, कैनेडा, जर रशिया, USSR, तो इस question का जो सही answer हो जाएगा, option number A, जानी की ब्रिटेन, UK इस question का सही answer हो जाएगा, जो single citizenship का rule था, constitution था, वो UK से adopt किया गया था, तो और जो रिट्स थी, cabinet system था, rule of law था, by camera पार्लिमेंट थी, वो भी सब UK से adopt, जा वारोड की गई थी, तो चलिए next question की बात करें, तो जो next question आपका आ जाता है, next question में आपने बताना है, लाजिसलेचर आफ़ता, union, which is called Parliament, consist of, जो लाजिसलेचर, union का है, तो उसे हम क्या बोलते हैं, पार्लिमेंट बोलते हैं, ठीक है, तो उसमें क्या क्या होता है, तो इसका answer आप बताओगे, लोकसभा, राज्यसभा, राज्यसभा हैं, लोकसभा, प्रेजिडेंट राज्यसभ जो लाजिसलेचर, union का, उसे हम क्या बोलते हैं, पार्लिमेंट बोलते हैं, तो उसमें क्या क्या होता है, आप्शन दिये हुए, फर्स्त आजाएगा लोकसभा, सैकीन आजाएगा राज्यसभा, थर्ड आजाएगा राज्यसभा, फौर्थ आजाएगा प्रेजिडेंट रा राज्य सबा और लोग सबा के सारे जो मेंबर्स होते हैं वो वहां पे प्रेजेंट होते हैं तो इस कोशन का जो आपका क्या रहेगा प्रेजिडेंट राज्य सबा और लोग सबा सारे ओप्शन इस कोशन के सही आंसर हो जाएंगे जो राज्य सबा आती है आपकी वो आर्टि 52 में ठीक है इसकी maximum strength कितनी है 250 जो राज्य सबा की और जो लोग सब है जो आर्टिकल 81 में आता है इसकी maximum strength कितनी है 552 है ठीक है तो आप इसे भी याद रख सकते हो तो आज के session में friends बस इतना ही चानल से first time जुडियो तो चानल को subscribe करें और अपने फ्रेंडों में जुरूर शिय करें